दोस्तों मैं गणिश परजापत एक नए वेडियो लेकर आया हूं जिसमें पर्सेंटेज य अधारित कोस्टेंस हैं उसको हम लोग सॉल्व करेंगे दोस्तों Most important है हर परकार के west हर परकार के exam में अपको पता है कि पर्सेंटेज के question आते ही आते हैं तो आईए उन questions को देखते हैं और कैसे solve करेंगी यह जानने की courses करते हैं दोस्तों तो आईए एक एक करके questions हम दो देखते हैं दोस्तों questions दिया हुआ है कि यदि A की I B की I से 25% अधिक हो तो B की I A की I से कितने percent कम होगी दोस्तों कोशन आपका यह है कि A की I B की I से 25% अधिक हो तो जो B की I होगी वो A की I से कितना कम होगी तो जब भी इस परकार का question हो कि A की I B की I से इतना अधिक हो तब B की I A की I से कितना कम हो तो उसके लिए एक फार्मूला होता है दोस्तों B की I A से कम होगी कितना कम होगी तो r अपान 100 प्लस r इतना अधिक बोल रहा है अधिक बोलेगा तब जोड़ेंगे 100 में और कम बोलेगा तो 100 में से माइनस करेंगे तो दोस्तो r अपान 100 प्लस r multiplied by 100% मने इतना होगा इतना % होगा दोस्तों कहने का मतलब जहां जहां r होगा जितना % दिया होगा उसके जगा पर रखेंगे आपर 25% है तो हम रखेंगे 25 और नीचे 100 प्लस 25 हो जाएगा 125 multiplied by 100 25 पांच एकसो पांच इसमें हम काड़ देंगे इसको तो 5 का टेबल 20 टाइमस पढ़ेंगे तो हो जाएगा हम लोग को 20% मिल जाएगा दोस्तों कहने का मतलब जो B की I होगी A की I से कम होगी दोस्तों कितना तो 20% कम होगी कितना कम होगी 20% तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि यह आपको question समझ में आया होगा next question ऐसा ही है आओ आये हम लोग उसको भी देख लेते हैं ताकि अच्छे से आपको समझ में आ जाए दोस्तों इस question में कहरा ये कि यदि A की उचाई B की उचाई से 20% कम हो तो B की उचाई A की उचाई से कितना परसंट आदिक है अब यहाँ पर देखिए दोस्तों A की जो उचाई है B की उचाई से 20% कम है तो B की उचाई जो होगी A से कितना अधिक होगी तो इसके लिए भी वैसा ही फार्मूला भी हमने बताया है कि जब भी कम की बात होगी तो 100 में से माइनस जब भी अधिक की बात होगी तो 100 प्लस R करेंगे तो उतना हम लोग करते है तो चले B की उचाई A की उचाई से अधिक होगी तो R है पान 100 माइनस R into 100 पर्षेंट हो जाएगा दोस्तों यानि जहां जहां R है वहाँ वहाँ टन 20 रख देंगे 20 रखेंगे तो 20 है पान 100 माइनस 20 multiplied by 100 तो हमको मिल जाएगा दोस्तों 20 अपान 80 multiplied by 100 और दोस्तों जब इसको काटेंगे तो 20 चाओ के 80 4 times में कटेगा दोस्तों और 4 काटेबल पर देंगे हम 100 में तो हमको 25 मिल जाएगा यानि कहने का मतलब जो B की उचाई होगी वो A की उचाई से अधिक होगी 25 परशंट तो जब भी दोस्तों आपको कोशन में अधिक की बात अधिक दिया हो तो हम उसको 100 में एड़ कर देंगे और जब भी कम वाला दिया हो तो उसको 100 में से माइनस कर देंगे दोस्तों और तब जाकर कि R upon 100 प्लस R अत्वा R upon 100 माइनस R multiplied by 100 परशंट हम फाइंड कर देंगे दोस्तों तो मैं आसा करता हूँ कि इस प्रकार के कोशन से आपको समझ में आगे होंगे अत्वा आपके एक्जाम में आएंगे भी तो आप आप आसानी से को सॉल्ट कर देंगे दोस्तों आए अन्य एक्जाम्पल्स भी देखते हैं और इंपोर्टेंट महत्पोन कोशन से वो भी दोस्तों दोस्तों ये कोशन से देखी आप लोग लिखा हुआ है कि शनी को एक परिच्छा में उत्रून होने के लिए 36% अंक प्राप्त करने थे उसने 24% प्राप्त की तथा 9 अंकों से नुत्रून डर गिया तो पूर्टांक ग्याद की कितने माक्स का पेपर था वो ग्याद करना है दोस्तों शनी एक परिच्छा दिया और उसको 36% अंक लाने थे पास करने के लिए लेकिन उसने कितना प्राप्त कर पाया 24% अंक प्राप्त कर पाया और 9 अंक से फेल हो गया कहने का मतलब दोस्तों कि और उसे पूर्णांक भी ग्याद करना है पूर्णांक ग्याद करना है कि कितने माक्स का पेपर था उसको लाना था 36% लेकिन लाया कितना उसने उसने लाया केवल 24 परशंट दोस्तों लाया 24 परशंट और 9 अंक से फेल हो गया दोस्तों तो यदि वो 24 परशंट लाया और 9 अंक और ला देता तो वो क्या हो जाता पास हो जाता यानि 36 परशंट लाने किया हो सकता है यानि 36 परशंट उसका हो जात ना तो वही हमने काम किया है एक बर और समझाता हूं दोस्तो सनी को एक परिछा में उत्रेंड होने के लिए 36% आंक चाहिए लेकिन बचाराओं कितना ला पाता है 24% ला पाता है और 9 आंक से फेल हो जाता है तो 24% में अदि हम 9 आंक जोड देंगे तो हमको 36% आंक मिल जाएगे वह अपने आप में 100% होता है कोई भी नंबर होता है अपने आप में 100% होता है इसलिए हमने पोडां को कितना परिछंट लिख दिया है सबसे पहले उपर ही 100% हमें क्या करना है फाइंड करना है तो 36% माइनस 24% इधर आएगा तो बराबर 9 पता है कि प्लस में है तो इक्वल कि इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा तो 36 में से 12 माइनस 24 माइनस करेंगे हमको मिल जाएगा 12% बराबर 9 एक परशेंट बराबर हो जाएगा बार 9 अपन बार तो हम 100% करने के लिए 9 अपन 12 मुल्टिप्लाइट और जब भी हम इसे कटा देंगे कि 339 यानि तितली का 9 और मैं आसा करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा कोश्चन 36 परशेंट पासिंग मार्क्स था उसने 24 परशेंट ही ला पाया 9 अंक से फेल हो गया तो इन दोनों को हम जोड़ देंगे 9 और उसको और मिल जाते तो वह पास हो जाता है तो इतना के बराबर हो जाता तो च 30 परशेंट अंक पाया और 45 अंक से फेल हो गया 45 अंक और लाया हो ता तब पास हो गया दूसरे चातर ने 42 परशेंट अंक लाया और पास होने वाले आवस्यक अंक से 45 अंक अधिक ला दिया है तो पूर्डा अंक बता यह मैंने कितने माक्स का पेपर था यह बताना है तो द लाद य 8 कétique तो उथना माक्स आ जाता कि वह पास हो जाता मैंने पासिंग माक्स उसक्का आ जाता तो 30 परूस्ट हमने 45 जोड़ दिया दोस्तों कि यह इतना क्या स्का पासिंग्रॉक से जो दूसरा वाला लड़का है दोस्तों उसने 42% अंक लाया और जो नियुनतम अंक है पास होने के लिए उससे 45 अंक अधिक ला दिया तो हमको अधिक वाला नहीं चाहिए हमको उतना चाहिए जो कटाफ बना हुआ है तो 42 परशंट लाया लेकिन बहुत ज़्यादा माक्स ला दिया इसने 45 अंक अधिक ला दिया है तो 42 परशंट में से 45 अंक क्या कर देंगे घटा देंगे और जब घटा देंगे तो ये भी बराबर हो जाएगा ये भी बराबर हो जाएगा क्योंकि इसने कम लाया था तो इसमें 45 मिला देंगे तब कटाफ के बराबर होगा और इसने अधिक लाया था तो इसमें से 45 घटा देंगे तब बराबर होगा कटाफ के परेट फेइन क्या पड़िए एकतंड कर लेतेऊं पैनली सिदर अजाएगा तो माइनस यह तो भी वाली में सेदर गंगर गट जाएगा तो बार परेट हो जाएगा पाकुण के बारेसर गटायें वभार परेट हो जाएगा से की सेंफस्द समझ में आगे होंगे यह important questions थे और इस प्रकार के हम अन्य questions लेकर आएंगे हर एक chapter से संबंदी दोस्तों तो मैं अशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों तो कम से कम channel को subscribe कर लिजे और दोस्तों वीडियो को share भी करें ताकि आपके friends भी पढ़ सकें इसके बारे में जनकारी प्राफ्ट कर्शें के दोस्तों तो दोस्तों बस यह उमीद है आपसे कि channel को share करें like करें और subscribe भी कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का notification आपको मिल जाए दोस्तों धन्यवाद